हेलो फ्रेंज आप सबका स्वागत है मावेटी कीचेन में अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए आज हम बनाने वाले हैं चेज भाजी की एकदम यूनिक रेसिपी आपने ऐसे सब्सक्राइब पहले कभी नहीं खाई होगी यह हमने एक पाउचेज भाजी ली है अब इसके पत्ते पत्ते को तोड़ेंगे यह आप भी सभी पत्तों को तोड़ कर रख लें और डंडी को फेक दें तोकि इसकी डंडी खाने में अच्छी नहीं लगती यह हमने सभी भाजी को तोड़ लिया है अब इससे अच्छे से पानी धो धो कर अलग से प्लेट में निकाल लेंगे इससे अच्छे से धोईएगा थोड़ा करके हम सभी भाजी को धो लेंगे भाजी को धो कर अच्छे से निथार लें क्योंकि इसमें बहुत सारा पानी रह जाता है यह देखिए हमने भाजी को धो लिया है अब एक बड़ा साइस का प्याज लेंगे और एक लसून की कली अब प्याज को छील लेंगे प्याज को छील कर लंबाई में काट लेंगे जैसे मैं काट रही हूँ प्याज डालने से इसमें बहुत ही टेस्टी स्वाद आता है यह देखिए फ्रेंस हमारे प्याज कर तयार हो गई है अब लसून छील लेंगे अब हम लसून को छोटे छोटे भागवा में काल लेते हैं और तीन से चार सुखी लाल मिट्स लेंगे चेस्ट चालू करकर गड़ाई रखेंगे और कड़ाई गरम हो जाने के बाद इसमें भाजी को ढाल देंगे भाजी को ढाल कर ढ़कान लगा दे और पांस से दस मिनट पकने दे अब हम भाजी को खूल कर देखते हैं और एक दो बार चास चला कर भाजी को उपार नीचे कर लेते हैं इसमें स्वात अनुसा नमक डाल कर इसे मिक्स कर लेते हैं पांस से दस मिन्नाट बाद भाजी को प्लेट में निकाल ले अब हम कड़ाई में तेल डाल का तड़का लगाएंगे कर लिया हमने काती थी उसे इसमें डाल देंगे तेल में आज इसमें सुखी हुई लाल में चोटे चोटे भागों में दोड़कर डाल देते हैं और प्याज को भी साथ में डाल देते हैं और प्याज को थोड़ा सुनहरा होने तक पकने देते हैं एक से दो बार चलाते रहे हैं जिससे यह जलने जले ना पाए ये देखिए अब हमारा प्याच पक कर तयार हो गया है अब हम भाजी को भी इसे में डाल देंगे और ढख करेंगे अब ढखा नटा कर अच्छे से उसे मिक्स कर लें और बन कयार हो गई हमारी छेज भाजी की सबजी अवाल यारूटी की साथ सब्त लगती है ये सब्जी